किसी भी CD DVD में डेटा को इरेज और बर्न करना पता है नहीं तो चला हो बताता हूं किसी CD को open करने के बाद दो option आते हैं USB में क्लिक करने के बाद यह normal pen drive की तरह copy होगा और CD में क्लिक करने के बाद इसमें आपको data को burn करना पड़ेगा तो जैसे मैं इसमें कोई file copy करता हूँ यह temporary file की तरह इसमें आएगा और आपने यहां blank space में क्लिक करना है उसके बाद एक नया tab आ करने लग जाएगा